इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं VINATI ORGANICS लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपनी क्वार्टर फोर के नतीजे जस्ट अभी अनाउंस कर दिए मार्केट आवर्स के अंदर। और कंपनी ने एक फाइनल dividend की अनाउंसमेंट करी जो कि सात रुपये पर इक्विटी शेयर का है और अपनी फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग सेवन हंड्रेड परसेंट का dividend ये होता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कंपनी के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। तो सारे फिगर इन लैक्स में हम लोग इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर फोर की अर्निंग से क्वार्टर थ्री की, देन थर्ड रो में मार्च दो हज़ार बाईस की अर्निंग से जो कंपनी का पिछले साल का क्वार्टर फोर था। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहें। तो टोटल इनकम की बात करें जो ईयरली बेसिस पे 501 करोड़ से बढ़ के 520 करोड़ पे आ गई और क्वार्टर बेसिस पे 525 करोड़ से कम होकर 520 करोड़ पे आ गई। तो क्वार्टरली इनकम में थोड़ी बहुत गिरावट है और ईयरली इनकम में एक जंप हमें देखने को बिल्कुल इस बार मिल रही है। कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की बात करें जो कि होते हैं हमारे खर्चे 364 करोड़ के क्वार्टर फोर में रहे, 357 करोड़ के क्वार्टर थ्री में और 359 करोड़ के मार्च 2022 में। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर खर्चे बढ़ गए और ईयरली बेसिस पे भी खर्चे हमें इस बार कंपनी के बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, जबकि कंपनी की क्वार्टरली इनकम कम रही है। देन डिस्कस करते हैं कि कंपनी को finally profit for the period कितना हो रहा है, जो कि हमारा आता है टैक्स कटने के बाद। Profit for the period from continuing operations 101 crore के प्रॉफिट्स थे जो इस बार बढ़ के 115 करोड़ पे आ गए। तो ईयरली बेसिस पे बिल्कुल एक ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है और सारे फिगर इन लैक्स में थे, हम लोग इन करोड़ में डिस्कस कर रहे हैं। क्वार्टरली प्रॉफिट्स की बात करें तो 125 करोड़ के प्रॉफिट थे जो कम होकर 115 करोड़ पे आ गए। तो जिस तरीके से दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम कम रही है, सेम कंपनी के प्रॉफिट्स में भी गिरावट है और ईयरली बेसिस पे इनकम बढ़ी तो हमें प्रॉफिट्स में भी जंप देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन आपको अर्निंग पर शेयर में देखने को मिलेगा। ईयरली प्रॉफिट्स बढ़े तो ईपीएस भी 9.84 से बढ़ के 11.22 पे आ गया और क्वार्टर बेसिस पे गिरावट है तो 12.20 से कम होकर ईपीएस 11.22 पे आ गया। तो ओवरऑल दोस्तों क्वार्टरली परफॉर्मेंस कुछ अच्छी हमें देखने को नहीं मिल रही है और ईयरली बेसिस पे थोड़ी बहुत ग्रोथ है। और जो रिजल्ट की अनाउंसमेंट है वो मार्केट आवर्स के अंदर ही हुई है और देख सकते हैं आप फिलहाल हमें मार्केट का एक नेगेटिव रिएक्शन देखने को मिल रहा है और 1.38% की गिरावट फिलहाल इसके share price में हमें देखने को मिल रही है। तो आपके पास VINATI ORGANICS के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।